Hello and welcome you all to beat the street. आज हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जिसने एवर हाईएस्ट क्वार्टरली रिजल्ट्स यहाँ पोस्ट किए हैं इस क्वार्टर के, और साथ ही साथ कंपनी ने ऑलरेडी 219% का रिटर्न इस साल में दे चुकी है। But still company has a potential to grow and आज हम उसका Fundamental Analysis करेंगे, बिजनेस को समझेंगे कि क्या यहाँ पे पोटेंशियल हो सकता है। वीडियो थोड़ी लंबी होगी बट आपको ये समझना ज़रूरी है कि हमको लॉन्ग टर्म में अच्छे फंडामेंटल स्टॉक को पिक करना होगा जो लगातार इन्वेस्टमेंट करते हैं और लगातार एक नई फिलोसफी के साथ यहाँ पर आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। 200% रिटर्न पर बहुत सारे अब लोग बोलेंगे, कमेंट करते हैं हमें कि आपने ऑलरेडी बढ़ा हुआ है उस स्टॉक को बताया है, बट आप इस चीज़ को समझिए कि अब यहाँ से अब हमारे को देखना होगा कि क्या फ्यूचर में भी ये कंपनी पोटेंशियल है, इसमें ग्रो कर सकती है या नहीं कर सकती है। और वो आप बिजनेस पूरा, आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि पूरा जो बिजनेस है वो किस तरीके से काम कर रहा है और यहाँ पे आगे आने वाले समय में क्या पोटेंशियल है, मैनेजमेंट क्या सोचता है और साथ ही साथ आपको क्या लगता है कि कंपनी में कितना पोटेंशियल हो सकता है। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो आप पूरी एंड तक देखें और साथ ही साथ कमेंट करने से पहले आ, मैं आपको कहूँगा कि आप एक बार वीडियो एंड तक देखें और उसके बाद कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी आपको और साथ ही साथ हमारा एनालिसिस कैसा लगता है, आपको कौन सी कंपनी पसंद है और आप और कौन सी स्टॉक्स हैं जिनमें चाहते हैं कि हम आपके लिए वीडियो बनाएं। तो अब ये सारी चीज़ों को छोड़ के स्टार्ट करते हैं। GNA axles Ltd करके कंपनी है जिसने जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं और कंपनी एक ऑटो एंसिलरी या ऑटो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर जो होते हैं उनके लिए यहाँ पे बहुत सारे प्रोडक्ट बनाती है, जिसका मैं आपको सबसे पहले प्रोडक्ट पोर्टफोलियो दिखाऊंगा। प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में आते हैं शेफ्ट और स्पिंडल्स और अदर अदर OEM। तो शेफ्ट एंड स्पिंडल क्या होता है सबसे पहले ये समझना जरूरी है। तो आपको मैं दिखाता हूँ, तीन मेन प्रोडक्ट है कंपनी के और कंपनी के अगर मेन प्रोडक्ट्स की अगर हम बात करते हैं तो ये जो है प्रोडक्ट वो यहाँ पर निकल के आता है रियल एक्सल शाफ्ट और साथ ही साथ स्पिंडल और ये सारी चीज़ें हैं। तो ये कहाँ यूज होते हैं? तो ये जब इंजन जो होता है, हमारी गाड़ी का जो इंजन होता है उसके छोटे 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 पार्ट्स होते हैं, वहाँ पर ये यूज़ होते हैं। और ये वाले जो पार्ट होते हैं, ये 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 जो पार्ट हैं ये तो दोनों बड़े बड़े पार्ट्स हैं जो यहाँ पर बिल्कुल ज़रूरी है, सबसे ज़रूरी है। और इंडिया का ये लीडिंग प्रोड्यूसर है शेफ्ट बनाने का और इनका जो पूरा नीच प्लेयर है ये कि नीच प्लेयर मतलब होता है कि पर्टिकुलर एक कोई सी भी चीज़ होती है उसमें आपने इतनी एक्सीलेंस हासिल कर ली कि आपके अलावा वो बेस्ट और कोई नहीं बना सकता है। तो इनका जो पूरा पोर्टफोलियो है वो इसमें निकल के आता है। और साथ ही साथ जो इनका जो कस्टमर कंसंट्रेशन है वो वर्ल्ड के टॉप लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर यहाँ पे इनके जो वर्ल्ड में वर्ल्ड के जो भी हैं, जैसे महिंद्रा एंड महिंद्रा हो गया, tractor tractor off vehicle highway off और ऑन हाईवे व्हीकल्स जो होते हैं, जो कि बड़े बड़े व्हीकल्स होते हैं, ऑफ ऑफ हाईवे व्हीकल्स होते हैं, जैसे ट्रैक्टर्स हो गए, और बड़े बड़े व्हीकल्स होते हैं जो कंज्यूमर व्हीकल्स भी होते हैं, जैसे अपने बड़ी जो गाड़ियाँ होती है, रोडवेज की जो गाड़ियाँ होती है, उनमें जो पार्ट्स यूज़ होते हैं, जो शेफ्ट यूज़ आते हैं, वो कंपनी बनाती है। अब ये जो प्रोडक्ट है वो आप कह सकते हैं कि ऐसे प्रोडक्ट है जो आने वाले समय में रहेंगे। और साथ ही साथ जो आप ईवी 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 का जो बात चल रही है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल की, उनमें भी ये कंपनी है जो अपना इन्वेस्टमेंट कर ऑलरेडी करना स्टार्ट कर दिया है। जो प्रोडक्ट्स ये अभी बना रहे हैं वो प्रोडक्ट, बहुत सारे जो प्रोडक्ट है वो सेम टू सेम यूज़ आने वाले हैं। और साथ ही साथ कुछ नए प्रोडक्ट भी हैं जो कंपनी आने वाले समय में इन्वेस्टमेंट कर रही है और आने वाले समय में यहाँ पर नए प्रोडक्ट्स लेके आने वाली है। जो जो बड़े व्हीकल्स होते हैं, जो on highway off highway vehicles होते हैं, जो कंज्यूमर व्हीकल्स होते हैं, जो बड़े साइज़ के व्हीकल होते हैं, वो वहाँ पर यूज़ आने वाले शेफ्ट हैं। और पाँच किलोग्राम से लेकर सिक्सटी फाइव किलोग्राम तक सारे शेफ्ट और सारे जो स्पिंडल्स हैं वो कंपनी बनाती है। इसके अलावा जो रियर एक्सल शेफ्ट है वो 82% आप कह सकते हैं, ये जो वाले जो तीन प्रोडक्ट हैं ये कम से कम 82% ऑफ द रेवेन्यू कवर करते हैं and 76.62% of the component is manufactured in twenty nineteen and twenty twenty. तो उसके अभी तक हमारे पास डेटा अवेलेबल है, तो मैंने आपको बताया। इसके अलावा कंपनी के पास 26 साल का एक्सपीरियंस टीम है मैनेजमेंट की। रियर एक्सल शाफ्ट जो मैन्युफैक्चर किए गए हैं वो 25.92 लाख यूनिट्स पिछले साल आ, किए गए थे। 2.73 लाख यूनिट्स अदर शाफ्ट्स यहाँ पे बनाए गए हैं और स्पिंडल्स बनाए गए 5.18 लाख यूनिट्स। तो आप देख सकते हैं कंपनी का छोटा मोटा काम नहीं है। और आने वाले समय में कंपनी एसयूवी के जो पार्ट्स होते हैं उनमें भी यहाँ पर एंट्री करने की कोशिश कर रही है, तो वो भी यहाँ पर देखना बहुत बहुत ज़रूरी हो जाएगा। GNA axle जो है वो 1.5 केजी से लेकर 65 केजी तक प्रोड्यूस करती है सारे शेफ्ट और 2 million axle shaft company annually बनाने का कंपनी के पास पूरा पूरा तरीके से इनके पास प्रोडक्शन लाइन है। It's one of the largest producer है। रेवेन्यू ब्रेकअप की बात करते हैं तो कंट्रीब्यूट करता है 82% rear axle shaft and 77% of the component is manufactured. जो इनके जो कंपोनेंट्स हैं वो मैन्युफैक्चर किए जाते हैं, ना कि ये कहीं से खरीदा इन्होंने, कहीं से बन, कहीं से खरीद के और बेच दिया, वैसा नहीं करते हैं। पूरा ट्रेडिंग का काम नहीं, इनका पूरा मैन्युफैक्चरिंग का काम है, जिसमें जो पूरा का पूरा जो आइटम है वो 77% तक यहाँ पे जो कंपोनेंट्स है वो मैन्युफैक्चर किए जाते हैं। स्पिंडल जो कंपनी का है, जो दूसरा प्रोडक्ट है, वो 13.17% रेवेन्यू का कवर करता है और 15.30% यहाँ पे जो कंपोनेंट्स है वो मैन्युफैक्चर किए जाते हैं। तो यहाँ पर जो है कंसंट्रेशन थोड़ा कम है, बट जो रियर एक्सल शाफ्ट है जो ट्रैक्टर में यूज आता है, जो आपके बड़े व्हीकल्स में यूज आता है, जो ट्रक में यूज आता है, वो यहाँ पर कंपनी खुद बनाती है। और इसी में कंपनी की जो है नीच आप कह सकते हैं अप्रोच है, जो पूरे इंडिया में और पूरे वर्ल्ड में कंपनी यहाँ पर सप्लाई करती है। इसके अलावा कंपनी के जो शेफ्ट हैं वो 4.5 अदर शेफ्ट की बात करें, इनके अलावा भी कंपनी जो रियर एक्सल शेफ्ट के अलावा भी कंपनी बनाती है वो है 4.57 रेवेन्यू का पार्ट कवर करता है। इसके अलावा मैं बात कर रहा था एक्सपोर्ट की, तो export constitute 65% of the revenue of which 52% is from North America. तो जो नॉर्थ अमेरिका के भी प्लेयर्स हैं जो एक्सपोर्ट जो हमारे ट्रैक्टर बनाते हैं या फिर आपके जो बड़े बड़े जो पार्ट्स होते हैं वो बनाते हैं, वो यहाँ से रियर एक्सल शेफ्ट जो होता है वो यहाँ से बाई करते हैं और वो कम्प्लीटली कंपलसरी प्रोडक्ट है किसी भी हैवी व्हीकल में, तो आप ऐसा इसे इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो rear axle shaft is a big big thing for any मतलब बिग व्हीकल। जब बड़ा व्हीकल होता है, जैसे अगर आप ट्रैक्टर को अगर आपने कभी देखा हो तो ट्रैक्टर में आ, वो एक ऐसा कंपलसरी पार्ट है, उसके बिना ट्रैक्टर चलना लगभग लगभग इम्पॉसिबल है। वहीं exports have grown from 420 crore to 700 crore. अगर हम चार साल का अगर हम देखते हैं तो एक्सपोर्ट में बहुत तगड़ी ग्रोथ है। और साथ ही साथ अमेरिका और ईयू है, वहाँ पर है ना जो चीज़ें थोड़ी थोड़ी चेंज होती जा रही है। इंडिया में भी अगर आप देखेंगे पिछले साल को अगर हम छोड़ दें तो लगभग डबल डिजिट से ग्रो हो रही थी कंपनी की जो डिमांड है वो। और साथ ही साथ अब कंपनी का एक्सपेक्टेशन है इस पूरे पूरे जो अगर हम बात करते हैं व्हीकल सेगमेंट की, ऑटोमोबाइल सेगमेंट की, तो यहाँ पे करीबन करीबन एक्सपेक्टेशन लगाई जा रही है बीस से पच्चीस परसेंट की ग्रो आगे आने वाले समय में देखने को मिल सकती है, चाहे वो स्क्रैपेज पॉलिसी हो, चाहे वो आप कह सकते हो और नई चीज़ें हों। बट आने वाले समय में है ना जो कंज्यूमर व्हीकल है और जो हैवी व्हीकल है वो वो इंडस्ट्री में इस तरीके के प्रोडक्ट्स पहले भी थे, आज भी रहेंगे। और ईवी के कारण कुछ चेंज नहीं होने वाला है। ये वाले जो प्रोडक्ट्स हैं वो कंपनी साथ ही साथ कंपनी इस पे भी इन्वेस्टमेंट कर रही है कि आने वाले समय में ईवी जिस तरह से चेंज होगा तो कंपनी खुद को किस तरीके से यहाँ पर आने वाले समय में चेंज कर सकती है। इसके अलावा जब भी हम किसी कंपनी को एनालाइज करते हैं तो ये और ज़रूरी है जान लेना कि कंपनी की जो क्लाइंट प्रोफाइल है वो कैसी है। तो कंपनी के टू लार्जेस्ट कस्टमर की अगर हम बात करें जो कि off highway segment in India में, तो टेफे एंड स्कॉट्स यहाँ पर निकल के आता है। इसके अलावा महिंद्रा एंड महिंद्रा, जॉन डीरे भी कंपनी जो है, जो कंपनी यहाँ पर इंडिया में इनके सबसे बड़े क्लाइंट हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो कस्ट जो अगर हम ट्रैक्टर सेगमेंट की बात करते हैं तो ये सारे जो कंपनीज हैं जो मैंने अभी आपको बताई वो सारी यहाँ पे बड़े नाम आता है और इनके जो ट्रैक्टर से सबसे ज़्यादा बिकते हैं। तो यहाँ पर उनके अगर आपके जो कस्टमर हैं, देखो कोई भी वही हम हमने संदार टेक्नोलॉजी भी बनाया था, हमने मदरसन सुमी भी बनाया था, तो आपने वहाँ पे हमने फोकस किया था कि किस तरीके से यहाँ पर आ, उनका जो देखो सबसे पहले क्या होगा कि सबसे पहले ऑटोमोबाइल के जो इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर हैं उनकी यहाँ पर डिमांड बढ़ने लगेगी। जब यहाँ पर कभी भी नीड होगी, अगर ऑटोमोबाइल सेक्टर में कभी भी नीड आपको देखने लगेगी, आप देखेंगे टाटा मोटर्स ने इतनी रैली किया या दूसरे स्टॉक्स ने इतना रैली किया, तो जब वहाँ पर अगर डिमांड आएगी तो उसकी डिमांड साफ साफ शिफ्ट होगी। ओईएम जो मैन्युफैक्चर होते हैं, जो शेफ्ट बनाने वाले हैं या मदरसन सुमी है, तो वहाँ पर उसकी पूरी डिमांड शिफ्ट हो जाती है क्योंकि वहाँ से वो सोर्स करते हैं। और जब भी ये सोर्स कर सोर्सिंग होती है ये थोड़े लंबे टाइम के लिए होती है। ऐसे नहीं होता है कि छः महीने का कॉन्ट्रैक्ट लिया, एक एक बार के लिए कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, दो बार के लिए कॉन्ट्रैक्ट लिया, थोड़े लंबे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में सारी कंपनियाँ खत्म हो जाएगी और सब कुछ खत्म हो जाएगा, ईवी आ जाएगा एक दिन में, तो ऐसा नहीं होने वाला है। इसमें थोड़ा टाइम लगता है। और आप देखेंगे इंडिया भी ग्रेजुअली धीरे धीरे यहाँ पर आगे बढ़ रहा है ईवी के क्षेत्र में। और साथ ही साथ कंपनीज भी अपने आप को चेंज करती जा रही है, चाहे वो टाटा मोटर्स हो चाहे दूसरी कंपनीज हो, सब अपने अपनी तरीके से उसमें कंट्रीब्यूशन करने की कोशिश कर रहे हैं। और GNA axles भी अपने यहाँ से कहीं ना कहीं आर एन डी में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहा है ताकि वो भी इसी तरह के प्रोडक्ट बना सके। साथ ही साथ मेजर ग्लोबल कस्टमर्स की अगर हम बात करें तो Meritor, H V S A B, John Deere, Transaxle manufacturing of America, Dana limited, तो ये सारे जो है आउट ऑफ इंडिया के जो ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरर और हैवी हैवी व्हीकल मैन्युफैक्चरर हैं वो यहाँ पर कंपनी के मेजर ग्लोबल कस्टमर्स में आते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कंपनी के कस्टमर कंसंट्रेशन की तो टॉप फाइव और टॉप टेन क्लाइंट्स यहाँ पर करीबन 72% टर्नओवर यहाँ पर कैटर करते हैं। तो आपको ये देखना होगा कि आप कोई सी भी टेक्नो कोई सी भी चीज़ उठा लो, स्वराज इंजन उठा लो, संदार टेक्नोलॉजी उठा लो, जो हमने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, वहाँ पर भी टॉप फाइव देखो इनके जो कस्टमर है वो है जो कंपनीज जो हैवी व्हीकल बनाती है, जो ट्रैक्टर बनाती है। तो आपको ये समझना जरूरी होगा कि वो इतनी सारी कंपनीज नहीं है कि जो यहाँ पे बहुत सारा इनको रेवेन्यू सोर्स होगा, यहाँ पर लिमिटेड ही इनके कस्टमर हैं, तो जो इनका जो कस्टमर कंसंट्रेशन है वो थोड़ा ज़्यादा ही रहेगा। इसका कोई कुछ नहीं कर सकता, सारी कंपनीज के साथ ऐसे ही है। तो इसमें ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो गलत है, इसमें सारी चीज़ें सही है कि टॉप फाइव और टॉप टेन क्लाइंट से अगर eighty four percent of turnover आ रहा है, बट कंपनी के जो कस्टमर हैं वो ही लिमिटेड हैं, तो ये ऐसा होगा। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं एक्सपेंशन की, तो कंपनी आने वाले समय में एसयूवी के एक्सल शाफ्ट बनाने की कंपनी अपनी मैन्युफैक्चरिंग डाल रही है। तो फाइनेंशियल ईयर 2022 मतलब कि इस साल में कंपनी के आप देख सकते हैं हाईएस्ट एवर रेवेन्यू और हाईएस्ट एवर प्रॉफिट आया है, जिसके बारे में अभी डीपली एनालिसिस करेंगे। और इसके अलावा कंपनी के जो एसयूवी के जो एक्सल शाफ्ट है वो यहाँ पर आने वाले समय में लॉन्च होने वाले, तो इसके कारण यहाँ पे कहीं ना कहीं एक बड़ा यहाँ पर रैली देखने को मिल सकती है। फाइनेंशियल ईयर 22 में उन्होंने ये भी बताया कि हम डबल डिजिट से ग्रो करने वाले हैं, और साथ ही साथ उन्होंने बताया कि 20 से 25% की मैनेजमेंट की यहाँ पे कॉल है कि आने वाले समय में अगले आने वाले क्वार्टर्स यहाँ पर काफ़ी तगड़े हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कंपनी को एक यूनिक प्रोवाइड करती है कि कंपनी इस पूरे क्षेत्र में कहीं ना कहीं एक बहुत ही बड़ी मार्केट लीडर निकल के आती है। स्पिंडल्स की मैंने बात करी आपके सामने, अदर शाफ्ट्स की हमने बात करी, तो तीन ही कंपनी के प्रोडक्ट है, rear axle shaft, shaft, other shaft और स्पिंडल्स। और बाकी आप कह सकते हैं कि अदर जो मैन्युफैक्चरिंग जो अदर अदर OEM के जो थोड़े बहुत थोड़े बहुत होते हैं उसको सबको अदर शाफ्ट में डाला हुआ है। तो रियर एक्सल शाफ्ट है, अगर हम उसके number of pieces in lakhs मतलब अगर क्वांटिटी की बात करें तो टोटल 14.15 लाख अगर इन्होंने बेचा है तो 11.46 लाख जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन यहाँ पर सेल हुई है वो यहाँ पर रियर एक्सल शाफ्ट की हुई है। वहीं एक्सपोर्ट की बात करें तो 14.46 pieces of the lakhs pieces of the units यहाँ पर एक्सपोर्ट की गई है 2019-20 में। और सेगमेंट वाइज अगर हम बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा ऑफ हाईवे व्हीकल जो होते हैं वो 12.32 लाख अगर हम बात करते हैं पीसेज इन डोमेस्टिक मार्केट और 2.63 टू पॉइंट सिक्स थ्री पीसेज हैं वो यहाँ पर निकल के आते हैं in this segment. Geography wise location की बात करें तो 564 करोड़ का जो एक्सपोर्ट, 5.64 करोड़ का हमारा रेवेन्यू है वो डोमेस्टिक से निकल के आता है। और एक्सपोर्ट की बात करें तो 308 करोड़ का रेवेन्यू है जो यहाँ पर निकल के आता है हमारे एक्सपोर्ट से। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आने वाली कंपनी की जो मैन्युफैक्चरिंग की जो फैसिलिटी है, एसयूवी के लिए भी कंपनी यहाँ पे प्रोडक्ट बनाने की का काम चल रहा है, जिसके कारण कंपनी का मानना है कि कहीं ना कहीं कंपनी आने वाले समय में फाइनेंशियल ईयर 22 में back of the new order, उनके पास कई नए ऑर्डर होंगे। और कंपनी ने ये भी बताया कि हम लास्ट स्टेज ऑफ नेगोशिएशन पे चल रहे हैं। तो कंपनी आने वाले समय में जिस तरीके से यहाँ से ग्रोथ मेरे को दिख रही है और जहाँ पे जो कंपनी का मैनेजमेंट है वो काफ़ी अच्छा मैनेजमेंट है। अगर हम उनकी बात करें मैनेजमेंट, गुरुशरण सिंह जो कि कंपनी के एमडी और सीईओ हैं, उनके अगर रिसेंट इंटरव्यू अगर हम देखते हैं तो उन्होंने बताया कि हम आने वाले समय में करीबन करीबन 20 से 25% की यहाँ पे आने वाले क्वार्टर्स, जो फर्स्ट क्वार्टर और सेकंड क्वार्टर है, जो कि फर्स्ट क्वार्टर उन्होंने ऑलरेडी अभी तक का ever highest ever EBITDA, highest ever profit और हाईएस्ट एवर कंपनी ने रेवेन्यू दिया है। तो कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो काफ़ी तगड़ा है और उनकी जो ग्रोथ का पोटेंशियल है वो भी काफ़ी तगड़ा है। और साथ ही साथ ये अपने नए नए जो प्रोडक्ट्स हैं वो यहाँ पे आने वाले समय में लॉन्च करने वाले हैं, जिसका हम देखेंगे कि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी कंपनी किस तरीके से फोकस कर रही है। तो यहाँ पर आने वाले क्वार्टर्स जो हैं वो कंपनी के लिए काफ़ी हद तक रैली करने वाले हो सकते हैं, क्योंकि पहली बात तो चीज़ कि ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में आपने भी देखा है कि कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी ग्रोथ कंपनी की देखने को मिल जाती है। और साथ ही साथ कई और दूसरी चीज़ें भी हैं जो कंपनी में आने वाले टाइम में ग्रो करती हुई नजर आएगी, जैसे S U V, S U V वाला जो कंपनी ने बताया। इसके अलावा कंपनी की जो ऑर्डर बुक है वो लगभग लगभग फिल्ड है, जो जैसा कि कंपनी के मैनेजमेंट ने बताया। इसके अलावा अब हम कंपनी के क्वार्टरली एनालिसिस करते हैं जो रिजल्ट्स आए हैं, तो ये आपके सामने कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स। और अगर हम देखें तो सेल्स लगभग पिछले कई सालों से, मतलब जब से कंपनी लिस्ट हुई है, अगर हम तब से भी देखें तो हाईएस्ट एवर सेल्स कंपनी ने रिकॉर्ड की है। और साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं कंपनी की गाइडेंस की, तो कंपनी अपने कॉस्टिंग पे भी फोकस कर रही है और साथ ही साथ बता रही है कि ऑपरेटिंग जो मार्जिन है वो लगातार यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछले सितंबर 20 से जून 21 तक यहाँ पर करीबन करीबन 15% से अप का ऑपरेटिंग मार्जिन यहाँ पे कंपनी ने दिया है, जो कि पिछले 2-3 क्वार्टर से अगर दिसंबर 19 से बात करें तो यहाँ पर जो गिर चुका था 11% 10%, अब कंपनी कॉस्टिंग पे फोकस कर रही है। और साथ ही साथ आने वाले समय में कंपनी बता रही है कि यहाँ पर ये 20% को भी क्रॉस कर सकता है, 20 से 25% तक की भी यहाँ पे मार्जिन देखने को मिल सकते हैं। तो वो यहाँ पे कहीं ना कहीं एक बहुत ही तगड़ी चीज़ होगी और आने वाले क्वार्टर्स वो कंपनी के लिए काफ़ी हेल्दी क्वार्टर्स होने वाले हैं, क्योंकि देखो जहाँ पर कंपनी का टर्नओवर पे भी फोकस है, कंपनी नए प्रोडक्ट्स भी ला रही है, साथ ही साथ कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो भी हाईएस्ट एवर अभी रिकॉर्ड किया गया है। तो आप देख सकते हैं कि हाईएस्ट एवर ईपीएस भी कंपनी ने दिया है, कंपनी की जो सेल्स है वो वो भी फोकस्ड है, कंपनी कॉस्टिंग पे भी फोकस कर रही है। तो ये सारी चीज़ें जो फंडामेंटली कंपनी को अच्छी बनाते हैं। और इसके अलावा मैं आपको एक और चीज़ फोकस करने वाला हूँ कि कंपनी की जो पिछले पिछले साल की जो कंपनी की बोरोइंग थी उससे भी कंपनी ने इस साल बोरोइंग कम की है। और देखो बोरोइंग से मेरे को नहीं लगता कि ज़्यादा फर्क पड़ता है, क्योंकि देखो अगर कंपनी बोरो करके भी अगर अच्छा ग्रो कर पा रही है तो उसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि देखो यार लेवरेज तो कहीं ना कहीं करना पड़ेगा, या तो आपको अपनी शेयर कैपिटल डाइल्यूट करनी पड़ेगी या फिर आपको अपनी बोरोइंग्स को इंक्रीज़ करना पड़ेगा ताकि आप जल्दी से जल्दी इन्वेस्टिंग कर सकें और जल्दी से जल्दी आप ग्रो कर सकें। अभी आप देख सकते हैं कि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में कंपनी ने 27 करोड़ का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है। मार्च 2020 में भी कंपनी ने इन्वेस्टमेंट किया था और कंपनी ने मार्च 2020 में जो इन्वेस्टमेंट किया है और मार्च, तो उसका जो फायदा है वो कंपनी को मार्च ईयर 22 में मिलने वाला है, क्योंकि एस यू की जो एक्सल शाफ्ट की जो पूरा इन्वेस्टमेंट किया गया है वो मार्च 2020 और मार्च 2021 में किया गया है। बट मार्च 2021 में क्योंकि इतनी डिमांड नहीं थी तो कंपनी का जो सारा काम है वो नेगोशिएशन पे पेंडिंग था और अब वो जो फाइनल डील्स हो चुकी है और आने वाले समय में काफ़ी हद तक और अच्छी नई चीज़ें आने वाली है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए, क्योंकि India is a growing segment और साथ ही साथ जो वर्ल्ड है वो भी ओपन अप ओपन अप होता जा रहा है। कोरोना की जो चीज़ें हैं वो थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे कम होती जा रही है और नेग्लिजिबल होती जा रही है, इम्पैक्ट जो है वो नेग्लिजिबल होता जा रहा है। वो कोरोना ऊपर नीचे हो रहा है बट जो इम्पैक्ट है वो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा कम होता जा रहा है। अगर हम बात करते हैं अब शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो आप शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं एक बहुत बढ़िया चीज़ है। जून 21 में आप देखेंगे तो एफ I ने अपना जो है स्टेक बढ़ाया है। साथ ही साथ अगर हम देखते हैं ओवर पीरियड सितंबर 18 से, तो प्रमोटर्स ने भी अपना जो स्टेक है 65% से बढ़ाकर 67% कर लिया है। और 67% अगर हम देखते हैं तो यहाँ से अगर मार्च 20 के बाद कंपनी के जो पूरा सेक्टर है वो आप देख सकते हैं प्रमोटर्स ने यहाँ पे 66 से 67.52 तक यहाँ पे अपना स्टेक कर लिया है। पब्लिक और डीआई को बता दूं तो डीआई ने लगभग 10% से यहाँ पे 15% से यहाँ पर धीरे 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 जो स्टेक है लगभग 10 डबल डिजिट से ऊपर ही रखा है। तो I think यहाँ पे कहीं कहीं ना कहीं एक अच्छा पोटेंशियल मेरे को लगता है, पोटेंशियली ग्रोथ लगती है कंपनी की। अगर हम बात करते हैं कंपनी की टेक्निकल एनालिसिस की, तो अब उसके बारे में हम चार्ट पैटर्न पे आते हैं। टेक्निकल एनालिसिस की बात करें GNA axles limited की, तो ये वीकली चार्ट फ्रेम में आप साफ साफ देख सकते हैं एक राउंडिंग बॉटम फॉर्मेशन यहाँ पर कंपनी ने दिया है और ये देख सकते हैं लाभ लगभग बिल्कुल ढंग से कंप्लीट हुआ है राउंडिंग राउंडिंग बॉटम जो फॉर्मेशन है वो। और आप देख सकते हैं 550 का जो लेवल है एक डिसीसिव लेवल है और यहाँ से अब देखना होगा कि कंपनी किस तरह से इसे मूवमेंट देती है, क्योंकि देखो जब भी राउंडिंग पैटर्न जो होता है वो कंप्लीट होता है विद अ गुड वॉल्यूम और विद अ गुड नंबर्स। आप देख सकते हैं कि हाईएस्ट एवर कंपनी ने अपना जो रेवेन्यू है वो पोस्ट किया है और हाईएस्ट एवर रिजल्ट कंपनी ने पोस्ट किए हैं। तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकता है। कंपनी के जो लाइंड अप है वो भी काफ़ी अच्छी है। इसके अलावा अब जो हमारा जो टारगेट्स हैं, देखो पूरा एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, पूरा लॉन्ग टर्म आपका व्यू है तो ही इस स्टॉक में इन्वेस्ट करें, क्योंकि देखो जैसे मैंने न्यूजेन में भी बताया था, तो न्यूजेन जो सॉफ्टवेयर था वहाँ पर भी अगर एक दो दिन सर्किट लग जाता है तो आपको लगता है कि कुछ भी बता रहा है, इतने कमेंट्स आए, इतने हमारे को मैसेजेस आए, बट आप चीज़ को समझिए कि अगर कंपनी के फंडामेंटल्स एक दिन में चेंज नहीं होते, दो दिन में चेंज नहीं होते, एक दिन के सर्किट दो दिन के सर्किट से कुछ फर्क नहीं पड़ता है। अगर आपका विजन अगर एक साल का, डेढ़ साल, दो साल का है, तो कंपनी में जो फंडामेंटल्स है वो उस पीरियड, इतने टाइम पीरियड के लिए हम उसमें इन्वेस्ट करते हैं। कंपनी का मैनेजमेंट अच्छा है, कंपनी के व्यू अच्छे हैं, कंपनी का जो फ्यूचर पोटेंशियल है वो अच्छा है, तो आप उस तरीके की कंपनी आपको आइडेंटिफाई करनी होती है और उसमें एक लंबे टाइम के लिए पेशेंस आपको दिखाना पड़ता है, तो आप अच्छा रिटर्न बनाते हैं। तो उसी लिए मैं GNA axles की लिमिटेड की अगर हम बात करते हैं तो 550 का जो अभी करंट लेवल है वो मेरे को एक अच्छा लगता है। देखो आप यहाँ पर एक अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पर स्टॉक में आता हुआ नज़र आ रहा है आज। और अगर हम देखते हैं कि 550 के ऊपर सस्टेन करता है, 550 के ऊपर सस्टेन करना चाहिए, सस्टेन्ड अबव 550। अगर 550 के अबव सस्टेन करता है तो जो टारगेट वन होगा, जो टारगेट वन होगा वो short term for short term, जो शॉर्ट टर्म के लिए जो टारगेट वन होगा वो करीबन सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का पहला टारगेट, जो कि आपको एक ही दिन में देखने को, एक दो दिन में ही देखने को मिल जाए शायद चाहे तो। और टारगेट टू जो होगा, और आपको चाहे तो एक महीना भी लग सकता है। वहीं अगर हम टारगेट टू की बात करें तो वो होगा हमारा करीबन करीबन सेवन हंड्रेड रुपीज़ का जो टारगेट टू होगा। तो ये जो दो टारगेट हैं ये थोड़े से आपको तीन महीने से तीन महीने तक का व्यू, या तीन से चार महीने या चार पाँच से पाँच महीने, मतलब करीबन छः महीने के अंदर अंदर में आपको ये दो टारगेट्स तो देखने को मिल जाएंगे। बट अगर आपका लॉन्गर टाइम का होराइजन है, लॉन्गर टाइम का होराइजन में आपको करीबन स्टॉक आपको यहाँ पर नौ सौ रुपये के तक के टारगेट्स दिखा सकता है। तो ये तीनों टारगेट्स हैं और आपको अभी अपने वॉच लिस्ट में रखना है। और एक अच्छे यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि जो राउंडिंग बॉटम वो 550 पे कंप्लीट हुआ है और यहाँ पर एक थोड़े से दिन, थोड़ा सा टाइम अगर आपको ये देखना है कि सस्टेन कर सकता है 550 के ऊपर, 550 एक इज ए सपोर्ट प्राइस, तो 550 मेरे को एक बहुत बढ़िया सपोर्ट लगता है। अगर यहाँ से अगर कुछ भी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में होता है या कोरोना केस बढ़ते हैं, अगर 550 का जो लेवल है वो हमेशा से एक डिसिसिव लेवल रहेगा आपके लिए। और अगर 550 में अगर आपको फाइव हंड्रेड, फाइव फिफ्टी से फाइव, फाइव हंड्रेड से फाइव फिफ्टी की एक रेंज ले लो, चलो कि भाई अगर थोड़ा सा ऊपर नीचे हो भी जाए तो 500 से 550 की जो रेंज है वो यहाँ पर आपके लिए एक डिसिसिव लेवल रहेगा, जहाँ पर आपको ऊपर अगर 500 से नीचे टूटता है तो हमारे को कोई भी एंट्री नहीं करनी है, यहाँ पर कोई भी नई एंट्री नहीं करनी 500 के लेवल्स, बट 550 के ऊपर ही आपको एंट्री लेनी है। और साथ ही साथ जो पहला टारगेट होगा छः सौ रुपये का, टारगेट टू इज सात सौ रुपये, लॉन्ग टर्म टारगेट नौ सौ रुपये। तो ये आप नोट कर लें और ये आपको आने वाले समय में, आने वाले एक साल का अगर आपका विजन है तो ये पूरी जो है स्ट्रेटेजी आप यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बताएं कि और कौन से नए स्टॉक्स हैं। देखो हमारे जो आप स्टॉक्स देख रहे होंगे, काफ़ी टाइम से हम ये कोशिश कर रहे हैं कि नए नए स्टॉक्स यहाँ पर आपके सामने ला सकें। और इनमें क्या होता है कि जब भी आप नए स्टॉक लाते हैं, जो पेनी स्टॉक होते हैं, छोटे स्टॉक होते हैं, तो उनमें कहीं ना कहीं थोड़ा टाइम लग जाता है उस चीज़ को सस्टेन करने में, उस चीज़ को परफॉर्म करने में। बट चीज़ अगर फंडामेंटली अच्छी कंपनी होगी तो वो परफॉर्म करेगी, आज नहीं तो कल परफॉर्म करेगी, बट परफॉर्म करेगी। तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है और थोड़े लंबे टाइम के लिए होराइजन आपको बनाना होगा, तभी आपको ये चीज़ें वर्कआउट करेगी। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप इस मोबाइल नंबर पर या नीचे व्हाट्सअप का लिंक भी दिया हुआ है तो वहाँ पर आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। ये मोबाइल नंबर आप नोट कर सकते हैं, ये वाले मोबाइल नंबर आप नोट कर लें ताकि आपको कोई भी क्वेरी है तो आप वहाँ पर पूछ सकते हैं। तो थैंक यू सो मच. मैं आई डोंट थिंक कि पूरे यूट्यूब में ऐसा कुछ कर रहा है कोई कर रहा होगा जो आपने व्हाट्सअप नंबर देके आपकी क्वेरी को रिजोल्व करने की कोशिश कर रहा हो। तो आई थिंक आप इसके लिए लाइक बनता है और चैनल को सब्सक्राइब करना बनता है। Thank you so much.